Hello and welcome back. Market में आज हमने फिर एक नेगेटिव सेशन देखा है। निफ्टी में हमने करीब पंद्रह नौ सौ पैंसठ के आसपास का क्लोज देखा है, जो कि नाइन्टी टू पॉइंट्स की एक गिरावट निफ्टी में आज देखी गई। वही बैंक निफ्टी में हमने करीब चौंतीस हज़ार आठ सौ सत्ताईस के आसपास का क्लोज देखा है, जो कि तीन सौ पाँच पॉइंट की एक गिरावट बैंक निफ्टी में देखी गई। तो ओवरऑल थोड़ा सा बेरिश अंडरटोन मार्केट में आज देखा गया दिन भर, लेकिन दो स्टॉक्स ऐसे थे जिसमें आज एक अच्छा खासा पॉजिटिव एक्शन देखा गया। तो उन्हीं दो स्टॉक्स को आज हम डिस्कस करेंगे। वो दो स्टॉक्स है औरोबिंदो फार्मा और वोल्टास। तो पहले औरोबिंदो फार्मा की बात कर लेते हैं। औरोबिंदो फार्मा में हमने करीब 559 के आसपास का क्लोज देखा है, जो कि एक अच्छा खासा टेक्निकल एक पॉजिटिव क्लोज जिसको कह सकते हैं। इनफैक्ट पिछले कुछ दिनों का अगर इसका चार्ट देखें तो तेईस ट्वेंटी थर्ड ऑफ मई के बाद ये सबसे हाईएस्ट क्लोजिंग हमको औरोबिंदो फार्मा में देखने को मिला है। और डेली चार्ट पे भी अगर हम इसका रिसेंट प्राइस एक्शन देखें तो एक अच्छा खासा फाइव डेज एवरेज के ऊपर प्राइस सस्टेन करता हुआ नज़र आ रहा है। और पिछले कुछ दिनों से ये स्टॉक रिपीटेडली 540 550 के जोन में एक रेजिस्टेंस फेस कर रहा था, तो उसको कहीं ना कहीं सरपास करके आज स्टॉक ने 559 का क्लोज दिया है, जो कि एक अच्छा पॉजिटिव टेक्निकल साइन है। फाइव डेज़ का जो इसका एवरेज है वो भी हम देख सकते हैं क्लियरली थर्टीन और ट्वेंटी सिक्स डेज़ के एवरेज को क्रॉस करके ऊपर सस्टेन हो गया, तो ट्रेंड वाइज ये भी एक पॉजिटिव सिग्नल इसको कह सकते हैं। तो नेट नेट पिछले कुछ दिनों से इसका जो एक रेंज बना हुआ था तो वो ऑन the lower side 510 और ऊपर 540 550 तक ये मैक्सिमम स्टॉक आता था और वहाँ से फिर इसमें एक दबाव देखने को मिलता था, लेकिन उसके उस रेंज को सरपास करके ऊपर ये सस्टेन हो गया, तो ये एक पॉजिटिव साइन है। तो इन द नियर टर्म लगता है इस स्टॉक में एक पॉजिटिव अंडरटोन बना रह सकता है। और जहाँ तक इसके अभी सपोर्ट और रेजिस्टेंस का सवाल है तो on the lower side 530 के आसपास इसका एक अच्छा सपोर्ट रहेगा। वही ऑन द हायर साइड इस स्टॉक में हमको छः सौ छः सौ बीस तक के रे, रेंज भी आते हुए देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि काफ़ी लंबे अरसे बाद ये स्टॉक अपना रेंज सरपास करके ऊपर निकल रहा है। तो 620 के आसपास के लेवल्स बिल्कुल ये स्टॉक का पोटेंशियल रखता है ऊपर जाने का। तो देखना पड़ेगा स्टेप बाय स्टेप किस तरह से एक एक लेवल से सस्टेन करता है, लेकिन एज ऑफ now technically इसका जो अंडरटोन है वो बहुत पॉजिटिवली प्लेस्ड नज़र आ रहा है। दूसरा जो स्टॉक है वो है वोल्टास। वोल्टास में भी आज हमने एक अच्छी ज़बरदस्त एक एक्शन देखी है, प्राइस एक्शन, जिसमें करीब थ्री परसेंट का एक अपमूव वोल्टास में हमको देखने को मिला। और यहाँ पे हम देख सकते हैं हालांकि कोई बहुत बड़ा रेंज ब्रेकआउट ऐसा देखने को नहीं मिला है अभी भी, लेकिन पिछले कुछ कुछ दिनों से ये स्टॉक फाइव नाइन एटी के ऊपर क्लोजिंग देने में बिल्कुल असमर्थ था, तो उसके ऊपर आज एक क्लोज आता हुआ दिखा है। नाइन एटी फोर का हमने क्लोज देखा है वोल्टास में, तो जो कि एक अच्छा पॉजिटिव टेक्निकल साइन है। और फाइव डेज एवरेज के ऊपर ये स्टॉक प्राइस सस्टेन करता हुआ नज़र आया है। हालांकि एवरेजेस में अभी भी कोई क्रॉसओवर नहीं है, लेकिन एक अच्छा पॉजिटिव क्रॉसओवर आने की बिल्कुल उम्मीद इसमें लग रही है, जिस तरह से प्राइस एक्शन आज देखने को मिला है करीब थ्री परसेंट के आसपास का। तो वो इन बातों को देखते हुए लगता है कि इसमें अंडरटोन पॉजिटिव रह सकता है। और बिल्कुल इसके जो रिसेंट टॉप्स को अगर हम कनेक्ट करेंगे तो उसका जो एक छोटा सा ट्रेंड लाइन बनता है तो उसको भी आज स्टॉक ने सरपास किया है क्लियरली। तो नाइन सेवेंटी एट, नाइन एटी के आसपास का जो रेजिस्टेंस स्टॉक के लिए था उस ट्रेंड लाइन का, तो उसको भी आज सरपास किया है। तो लगता है कि ये मोमेंटम और थोड़ा कंटिन्यू हो सकता है। तो वोल्टास में भी एक पॉजिटिव टेक्निकल सेटअप नज़र आ रहा है। और इसके अभी सपोर्ट रेजिस्टेंस की अगर बात करें तो ऑन द लोअर साइड 950, 960 ये एक अच्छा सपोर्ट जोन है जो पिछले कई दिनों से ये स्टॉक होल्ड कर रहा है। और ऑन द हायर साइड इसमें हम एक हज़ार चालीस, एक हज़ार पचास तक के लेवल्स भी आने वाले कुछ दिनों में आते हुए देख सकते हैं अगर ये मोमेंटम कंटिन्यू होता है तो। तो ओवरऑल वोल्टास में एक अच्छा पॉजिटिव एक सेटअप नज़र आ रहा है, मोमेंटम भी आज अच्छा पिकअप होता हुआ नज़र आया है। तो ये दो स्टॉक्स को ट्रेडर बिल्कुल अपने वॉच लिस्ट पे रख सकते हैं। दोनों स्टॉक टेक्निकली पॉजिटिवली प्लेस्ड नज़र आ रहे हैं, औरबिंदो फार्मा और वोल्टास।